मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगाँ दात साफ करने के लिए टूथ ब्रश मत करो खर्चा बचेगा हम आजकल टूथ पेस्ट करते हैं कॉल गेट, क्लोज अप, पेपसिडेंट, सिभा का फॉरेंस ये बड़े महंगे हैं, 30 रुपए का 100 ग्राम, 300 रुपए किलो, हुआ कि नहीं, गाय का घी 200 रुपए किलो, टूथ पेस्ट 300 रुपए किलो क्या मूर्ख लोग हैं इस देश के पढ़े लिखे, सुपर इडियेट वो क्या करते हैं 200 रुपई के लोग गाय का घी नहीं खाते और 300 रुपई के लोग का पेस्ट रगड के दांतों पे थूखते हैं वो कहते हैं हम बड़े स्मार्ट है मैं उनसे कहता हूँ और स्मार्ट बनो क्या करें क्या करें मैं करें यह 300 रुपई किलो का पेस्ट इसको थूखते क्यों इसी को रोटी पर लगा लगा के खालो गाई के गी से तो महंगा है कितना फाल तू खर्चा कर रहा है तीन सो रुपई किलो का पेस्ट मैंने एक दिन हिसाब निकाला था एक आदमी रोज जो ब्रश करता है न सबेरे का तो एक बार के ब्रश में देड़ से दो ग्राम टूथपेस्ट इस्तेमाल होता है अगर वो आदमी साठ साल तक अपनी जिन्दगी के साठ साल तक ब्रश करता रहे तो एक आदमी का टूथपेस्ट का खर्चा एक लाख चालीस हजार रुपई आता है साठ साल तक एक पेस्ट आता है सौ ग्राम तीस रुपए का जिन्दगी में वो जितने पेस्ट इस्तेमाल करेगा साट साल में उसका हिसाब जोड़ा एक लाख चालीस हदार के आसपास खर्चा क्या फाल्तू खर्चा है बंद करो ये इसकी कोई जरूरत नहीं है ब्रश को पेस्ट लगा के लगणने की कोई जरूरत नहीं है फोखट का काम करो दातून करो दातून नीम की दातून बबूल की दातून पाकड की दातून करंज की दातून अमरूद की भी दातून होती है आम की भी दातुन होती है बबूल की दातुन 12 तरे के पेड़ है उनकी दातुन करो tax free, cost free side effect कुछ नहीं है expiry date कुछ नहीं है फोगट में मिलती है के नहीं एक एक दातुन तोड़ लो और दातुन तोड़ के 7 दिन तक चलाओ उसको मैं तो एक दातुन साथ दिन कर लेता हूं कैसे दातुन किया, चबाया, आगे का हिस्सा काट दिया, फिर पानी में डाल के रखा, दूसरे दिन फिर कर लिया, ऐसे साथ दिन चलती है एक बार क्या हुआ, एक IIT का लड़का मुझे पूछता है, बहुत इंटेलिजन्ट होते हैं, IIT वाले में भाशन दे रहा था, क्या दातुन को साथ दिन करते हैं मैंने का भाई तू ये बता, एक टूथ ब्रश को कितने दिन करता है, उसने का मैं तो साल भर तक करता हूँ, मैंने का तू महा मूर्ख है, मैं तो साथ दिन में बदल देता हूँ, तू साल भर एक ही ब्रश को रगड़ता रहता है बन करो ये brush और ये brush की मुश्किल पताए क्या है tooth brush होता है plastic के उसमें Brussels होते है उनको जब हम रगडते हैं तो मसूडों पर उसका घर्शन होता है मसूडे सब छिल जाते हैं कमजोर हो जाते हैं जिनके मसूडे कमजोर होते हैं उनके दात कमजोर हो जाते हैं जिनके दात कमजोर हैं उनकी जिन्दगी में कोई आनंद नहीं है दूसरी समस्या क्या है कभी भी आप देखना टूत ब्रश होता है न उसमें जहां ब्रसल्स लगे रहते हैं न वहाँ पीला पीला सफिद सफिद कच्रा जमा हो जाता है उस पे हजारों वाइरस आकर जिंदा बैठते हैं और रोज आप अपने मुह में डाल के क्या खतरनाक काम कर रहे हो बंद करो अच्छा नहीं है और एक बात बता हूँ यह जो टूथ पेस्ट है ना टूथ पेस्ट जिसको आप घिसते हो इसमें जाग बहुत बनता है मालूम है जाग तो वाशिंग पाउडर में भी बनता है कभी-कभी मैं लोगों से कहता हूँ आप कॉल्गेट क्यों करते हैं इसमें जाग बहुत बनता है तो जाग तो shaving cream में भी बनता है shaving cream क्यों नहीं रखड़ते हैं अब मैं असली बात बताता हूँ जिस वस्तू से shaving cream में और washing powder में जाग बनता है वही वस्तू toothpaste में मिलाई जाती है उसको कहते है sodium laurel sulfate और ये ऐसा खतरना chemical है जो cancer कर देता है अब मैं आपको एक सच्चा ही बताता हूँ अमेरिका देश में, यूरोप के देशों में toothpaste जब बजार में बेचा जाता है तो उस पर चेतावनी लिखी रहती है और उसमें कहा जाता है सावधान, toothpaste करने से cancer होता है अंग्रेजी में लिखते है और अमेरिका यूरोप के toothpaste पे क्या-क्या लिखते है अंग्रेजी में लिखते है प्लीज कीप आउट इस toothpaste फ्रम रीच अफ दा चुल्रन बिलो सिक्स एर्स माने छे साल से छोटे बच्चे को ये toothpaste कभी मत कराना क्योंकि बच्चे उसे चाट लेते है वो cancer से मर सकते है फिर अमेरिका और यूरोप के toothpaste पे लिखते है इन केस ऑफ एक्सिडेंटल इंजेशन प्लीज कॉंटेक्ट इमीडियेटल पॉईजन कंट्रोल सेंटर माने गलती से पेस्ट अगर कर लिया बच्चे ने हॉस्पिटल लेके जाना उसको जहर है क्या जहर है उसमें एक केमिकल जिसका नाम है सोडियम लॉरेल सलफेट ये केमिकल एक बूंद अगर आपकी जीप पर गिरा दें तो जीप पर ही कैंसर हो जाता है मत करो आप ये बेकार है तो दात कैसे साफ करें दातून से दातून है ना पिपरिया में तो बहुत है मैं अभी रास्ते में आया इतने नीम के पेड़ है कि दातून ही दातून है यहां तो आपको तो कोई कमी नहीं तो दातून करो दातून ना मिले तो दंतमंजन करो दंत मंजन भी फोकट वाला करो खर्चा नहीं करना फोकट वाला दंत मंजन घर में रसोई है वहाँ पे हल्दी है ले लो थोड़ी सी हल्दी और सरसों का तेल है वो भी डाल दो उसमें और थोड़ा सा नमक तीनों को मिलाओ दाथ पे घिसो सबसे अच्छा दंत मंजन और एक दूसरा बताता हूँ गाय है गाय उसका गोबर है गोबर को जला दो कैसे जलेगा पहले सुखाओ उसको छोटे कंडे बनाओ फिर जला दो तो राख निकलेगी उस राख में थोड़ा नमक मिलाओ थोड़ी फिटकर ही मिलाओ और उसको दाथ पर गिसो उससे अच्छा दंत मंजन दुनिया में नहीं और एक तरीका बताता हूँ नीबू है ना नीबू हम सबजी में ने चोड़ते हैं अब छिलका बच गया इसको फेकना नहीं छिलके को उलट दो अंदर का हिस्सा बाहर निकाल दो उसके नमक रिगड़के ऐसे से दाथों पर गिसो दाथ एक दम साफ और एक दो बात बताता हूँ जिनके दाथ पीले हो गए आम का पेड़ देखा उसका पत्ता तोड़ लो आम के पेड़ के पत्ते को चबाओ थोड़ी दे चबाने के बाद वो चट्नी जैसा होगा लुगदी बनेगी उसको दाथों पर रगड़ दो दाथ एक दम किट-किट करने लगते है एक दम साफ ये सब फोकट का इलाज है है कि नहीं और नहीं तो कोई खरीदना है तो दंतमंजन खरीद लो बजार में बहुत मिलते हैं लाल दंतमंजन, काला दंतमंजन विको बज़दंती अब तो स्वामी जी का भी दंतमंजन आता है दिव्योग दंतमंजन वो ही ले लो आप वो लेओगे तो आपका पैसा कम स्वामी जी के ट्रस्ट में जाएगा उसी से हम ये सब काम कर रहा है तो यहां तो दातुन करो नहीं तो दंतमंजन तूथपेस्ट बंद तूथब्रश बंद अब एक जानकारी और देता हूँ आपको ये जो टूथपेस्ट होते हैं कॉलगेट, क्लोजप, पेपसुडेंट, सिवाका ये ज़्यादा तर टूथपेस्ट बंते हैं मरे हुए जानवरों की हड्डियों से हमारे देश में हजारों कतल खाने चलते हैं वहाँ गाय बेल भैस को काटते हैं उनका मास बजार में बिखता है उन जानवरों की हड्डियों को टूथपेस्ट बनाने वाली कमपनियां खरीदते हैं हड्डियों को धूप में सुखाते हैं बोन क्रेशर में डाल कर पाउडर बनाते हैं फिर उसी से पेस्ट बनता है फिर उसी को हम मुह में लगाते हैं रोज सबेरे ही सबेरे और जिस दिन उपवास होता है तो जरूर भगवान की पूजा करते हैं सबेरी सबेरे हड्डियों का चूरा मुह में लगाते हैं अभी कैसे प्रसंद होंगे भगवान बताओ बंद कर दो ये सब अच्छा ने ठीक है तो बहुत पैसा देश का बचेगा मैंने एक दिन हिसाब निकाला कि पेस्ट बंद कर दें ब्रश बंद कर दें जो पैसे बचेंगे अगर उतने से ही दातुन खरीदने लगें पचास पैसे की एक दातुन तो तीस लाख लोगों को दातुन बेचने का रोजगार मिल जाएगा इस देश आप कभी बंबई जाना बंबई बंबई के सब रेलवे स्टेशन में दातुन बिकता है एक रुपए का दो, दो रुपए का तीन ये बंबई में हो सकता है तो पिपरिया में भी हो सकता है अब बस करना ये पड़ेगा कि दातुन करनी है तो नीम का पेड़ लगाओ बबूल का पेड़ लगाओ दातुन तभी मिलेगी ना तो पेड़ भी लगाओ हर साल कम से कम एक हैं? आपका जनम दिन आता है ना उस दिन एक पेड़ लगाओ हम जनम दिन मनाते हैं आज कल कैसे केक खरीद लाते हैं फिर मुम्बत्ती लाते हैं फिर केक के चारो तरफ लगाते हैं फिर दियासलाई से जलाते हैं फिर उसी को फूक मार मार के बुझाते हैं क्या मूर्ख लोग हैं उसको बुझाना था तो जलाया क्यों हमारे घर में जलता हुआ दीपक तब बुझाते हैं जब किसी की मौत होती है तो जनम दिन हुआ के मरण दिन तो मत मनाओ तो कैसे मनाएं जनम दिन एक पेड़ लगाओ उस दिन और मैं तो यह कहूँगा जितने जनम दिन हो गए ना उतने पेड़ लगाओ मान लिजे चौदे साल पूरे हो गए तो चौदे पेड़ लगाओ कहां लगाएंगे घर के सामने लगाओ घर में जगे नहीं तो पडोसी के घर में लगाओ दोस्ती हो जाएगी और पेड़ तो रहेगा जिन्दगी भर आप तो चले जाओगे नीम का पेड़ अगर लगाया तो 500 साल जिन्दगा रहता है आप तो 100 साल में मर जाओगे वो पेड़ तो 500 साल रहेगा और एक पेड़ आपने लगा दिया हजारों रुपई की ऑक्सिजन देता ऑक्सिजन ही हमें चाहिए वो पेड़ से ही आती है तो हर दिन, हर जनम दिन पर पेड़ लगाएं, ऐसे जनम दिन मनाएं